Student, let's start our last periodic properties which is valency. Generally valency से मीनिंग क्या है, आपने जो है टेंथ क्लास में पढ़ा है। वैलेंसी का मीनिंग है कि किसी भी एटम की दूसरे एटम के साथ जो कंबाइन होने की पावर है, that is called valency. तो it is combining capacity, it is it is the combining capacity of an atom. किसी भी एटम की दूसरे एटम के साथ जो कंबाइन होने की पावर है, that is called valency. Valency of an atom vary with respect to other type of atoms. Meaning क्या है इसका कि किसी भी एटम की वैलेंसी जब वो एटम दूसरे एटम के साथ क्या होता है, अटैच होता है, बॉन्ड बनाता है, कंबाइन होता है, तो वो वैलेंसी क्या है, चेंजेस होती रहती है दूसरे एटम के कंपैरिजन में। इसके एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। इस एग्जाम्पल में कुछ आपके कंपाउंड्स दिए हुए हैं, इन कंपाउंड्स के अंदर हम हाइड्रोजन एटम की वैलेंसी डिस्कस करेंगे। मींस हाइड्रोजन एटम की वैलेंसी से मीनिंग क्या है, क्या है यहाँ पर कि जो हाइड्रोजन एटम है उसकी दूसरे एटम के साथ कंबाइन होने की पावर क्या है वो हमें डिस्कस करेंगे। तो सपोज हमने क्या है, सोडियम हाइड्राइड NaH compound है, इसके अंदर वैलेंसी हाइड्रोजन की यदि चेक करें तो वो क्या होगी, वन होगी। तो हाइड्रोजन की वैलेंसी वन कैसे हुई, यहाँ पर हमें क्या है, valency with respect to hydrogen means hydrogen की कंबाइनिंग कैपेसिटी देखनी है कि हाइड्रोजन के कितने एटम जो है सोडियम के दूसरे एटम के साथ यहाँ पर अटैच है। तो हाइड्रोजन का सिंगल एटम अटैच है, मींस वैलेंसी हाइड्रोजन की क्या होगी, सिंगल। फिर है M G H two magnesium hydride, यहाँ पर हाइड्रोजन के टू एटम्स जो है मैग्नीशियम के साथ अटैच है, it means hydrogen की वैलेंसी क्या होगी, टू। फिर एल्यूमिनियम हाइड्राइड, यहाँ पर कितने एल्यूमिनियम के साथ कितने हाइड्रोजन अटैच हैं, थ्री हाइड्रोजन, it means hydrogen की वैलेंसी क्या होगी, थ्री। फिर सिलिकॉन हाइड्राइड, यहाँ पर कितने हाइड्रोजन अटैच हैं, फोर। इसी तरह से phosphorus P H three, phosphorus के साथ कितने हाइड्रोजन अटैच है, थ्री। इसी तरह से H two S hydrogen sulphide, कितने हाइड्रोजन अटैच है, टू, it means valency क्या होगी, टू। इसी तरह से एच सी एल में हाइड्रोजन क्लोराइड, कितने हाइड्रोजन अटैच हैं, वन हाइड्रोजन एक क्लोरीन एटम के साथ अटैच है। तो it means यहाँ पर किसकी valency with respect to hydrogen means hydrogen की कंबाइनिंग कैपेसिटी हम चेक करें तो जो हर एक कंपाउंड्स में अदर एटम के कंपैरिजन में क्या है, वेरी करी, मीन्स चेंज हो रही। अब हम क्या करते हैं, वेरिएशंस देखते हैं, ठीक है, पीरियोडिक टेबल में वैलेंसी कैसे वेरी करते हैं। सबसे पहले डिस्कस करते हैं वेरिएशन इन ए पीरियड, पीरियड के अंदर वैलेंसी क्या, क्या वेरिएशंस रहता है। तो when we move from left to right in a period, the valency of the element with respect to hydrogen और chlorine increases from वन टू फोर। जैसे जैसे हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो हाइड्रोजन और क्लोरीन के रिस्पेक्ट में वैलेंसी क्या है, इंक्रीज होती है। हाइड्रोजन और क्लोरीन के रेफरेंस में कब कहाँ तक इंक्रीज होगी, one to four and then decreases to zero. Means क्या है, हाइड्रोजन के चार एटम क्लोरीन तक जाते हैं तो हाइड्रोजन की वैलेंसी क्या है, फोर तक इंक्रीज होगी, लेकिन क्लोरीन से आगे जाएँगे तो आपकी नोबल गैसेज आ जाएँगी, वो रिएक्ट नहीं करेंगी, मींस वहाँ पर वैलेंसी क्या हो जाएगी, डिक्रीजेस हो जाएगी और हाइड्रोजन की वैलेंसी क्या हो जाएगी वहाँ पर जीरो। ठीक है, समझ आया। अब इसके बाद है variation along a group. Along a group यदि हम वेरिएशन चेक करें तो all the element present in a group have the same valence shell electronic configuration. आप ग्रुप के अंदर जो वैलेंसी है वो आपकी सेम रहेगी। मींस क्यों, क्योंकि ग्रुप के अंदर जो आपकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो वैलेंस सेल में सेम रहेगी। मींस वैलेंस सेल आपकी क्या रहेगी, सेम रहेगी। It means आपकी वहाँ पर वैलेंसी भी क्या रहेगी, सेम रहेगी। मींस वैलेंसी में वहाँ पर कोई भी चेंज नहीं आएगा। तो आपको याद रखना है, जब हम क्या वेरिएशंस अलोंग the period जाते तो वैलेंसी पहले इंक्रीज होगी, फिर क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, लेकिन ग्रुप के अंदर वैलेंसी आपकी सेम रहेगी। तो ये थी आपकी लास्ट पीरियोडिक प्रॉपर्टीज वैलेंसी। ठीक है, हम चार पीरियोडिक प्रॉपर्टीज आपकी, सॉरी पांच फाइव पीरियोडिक प्रॉपर्टीज हमने डिस्कस की है। फर्स्ट एटॉमिक रेडियाई, सेकंड आपकी आयनाइजेशन एंथैल्पी, थर्ड थी आपकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी या इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, फोर्थ थी आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एंड फिफ्थ वन थी वैलेंसी। अब इसके बाद जो है नेक्स्ट टॉपिक है वो हम डिस्कस कर लेते हैं, वो है anomalous properties of second period elements. हमने जो है इस यूनिट के फर्स्ट पार्ट में पीरियोडिक क्लासिफिकेशंस, एलिमेंट के क्लासिफिकेशंस पढ़ी थी। उसके अंदर सेकंड पीरियड के जो एलिमेंट्स हैं वो क्या है, आपकी कुछ डिफरेंट प्रॉपर्टीज शो करते हैं। ठीक है, एनामोलस का मीनिंग क्या है कि डिफरेंट प्रॉपर्टीज शो करना। ठीक है, the first element of each group, her group का फर्स्ट एलिमेंट, जैसे ग्रुप फर्स्ट का लिथियम, सेकंड ग्रुप से बेरिलियम और group thirteen to boron to seventeen means fluorine differ in many respect from the other member of their respective group. Means क्या है, ग्रुप का फर्स्ट एलिमेंट्स है वो अपने ही ग्रुप के अदर एलिमेंट से डिफरेंट प्रॉपर्टीज शो करता है। वो उस एलिमेंट का यही बिहेवियर क्या कहलाता है आपका, एनामोलस बिहेवियर, या हम इसको क्या बोल देते हैं, एनामोलस प्रॉपर्टीज बोल देते हैं। अब इसके बाद जो है नेक्स्ट है आपका topic diagonal relationship in the periodic table. ठीक है, Diagonal relationship in the periodic table. देखो क्या होता है ये, the similarity in properties of element placed diagonally to each other is called diagonal relationship in periodic properties. अब पीरियोडिक टेबल के अंदर हमने डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप स्टडी किए। इन ग्रुप्स के अंदर जो एलिमेंट हमने क्या है अरेंज किए हुए हैं उनके एटॉमिक नंबर के अकॉर्डिंग ये जो है एलिमेंट्स आपस में डायगोनली रिलेटेड होते हैं। जैसे हम एक क्या है रेक्टेंगल डिस्कस करते हैं, रेक्टेंगल के अंदर क्या है आपका डायगोनल, दो डायगोनल होते हैं। इसी तरह से पीरियोडिक टेबल के अंदर जैसे ग्रुप फर्स्ट के अंदर हमने क्या है first member lithium, group second में बेरिलियम, ग्रुप थर्टीन पर आते हैं बोरोन होता है फर्स्ट मेंबर, और ग्रुप फोर्टीन में आपका कार्बन। तो जो ग्रुप फर्स्ट का फर्स्ट मेंबर है लिथियम, वो ग्रुप सेकंड के सेकंड मेंबर के साथ मीन्स जो कि क्या है मैग्नीशियम के साथ क्या है डायगोनल रिलेशनशिप शो करता है। मीनिंग क्या है कि वो इसे डायगोनली रिलेटेड होता है। तो ये प्रॉपर्टी क्या कहलाती है आपकी डायगोनल रिलेशनशिप कहलाती है। जैसे ग्रुप सेकंड का फर्स्ट मेंबर क्या है बेरिलियम है, ये ग्रुप थर्टीन के सेकंड मेंबर जो कि क्या है एल्यूमिनियम के साथ क्या है सिमिलर प्रॉपर्टी शो करता है। It means हम क्या बोल सकते हैं बेरिलियम और एल्यूमिनियम आपस में क्या है डायगोनली रिलेटेड है। ठीक है, इसी तरह से ग्रुप थर्टीन का first member boron, group fourteen के सेकंड मेंबर जो कि क्या है सिलिकॉन के साथ क्या है सिमिलर प्रॉपर्टी शो करता, मीन्स ये क्या है diagonally related to each other है। तो ऐसी रिलेशनशिप को हम क्या बोल देते हैं डायगोनल रिलेशनशिप बोल देते हैं। अंडरस्टैंड। अब इसके बाद जो हमने एनामोलस बिहेवियर डिस्कस किया था, ठीक है, एनामोलस बिहेवियर का मीनिंग क्या था कि ग्रुप का फर्स्ट मेंबर जो है फर्स्ट एलिमेंट ग्रुप के अदर एलिमेंट से डिफरेंट प्रॉपर्टीज शो करता, उसको क्या बोल रहे थे हम एनामोलस बिहेवियर बोल रहे थे। तो उसके कुछ रीजंस हैं जो ग्रुप का फर्स्ट मेंबर है अदर मेंबर से डिफरेंट प्रॉपर्टीज क्यों शो करता। तो फर्स्ट है स्मॉल साइज, जो फर्स्ट एलिमेंट होता है ग्रुप का उसका साइज क्या है स्मॉल होता है, इस वजह से वो क्या है डिफरेंट प्रॉपर्टी शो करता है। दूसरा है large charge by radius ratio, means Z by E ratio, charge by radius ratio, जो जेड बाई ई है या चार्ज बाई रेडियस रेशियो की वैल्यू होती है वो भी क्या होती है डिफरेंट होती है अदर एलिमेंट से, इसलिए वो डिफर प्रॉपर्टी शो करता है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट रीजन है वो है हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। जो ग्रुप का हर एक ग्रुप का फर्स्ट मेंबर है ग्रुप के अदर मेंबर से उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है हाई होती है, मीन्स एलिमेंट को या अदर एटम्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की पावर हाई होती है, इस वजह से भी वो डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड्स की फॉर्मेशंस करता है या यूं कह लीजिए डिफरेंट प्रॉपर्टी शो करता है। अब इसके बाद लास्ट है आपका एब्सेंस ऑफ D orbital. Means क्या, अभी हमने डिस्कस किया कि ग्रुप के फर्स्ट एलिमेंट का साइज क्या होता है, स्मॉल। स्मॉल होने की वजह से, स्मॉल होने का रीजन क्या है कि उसके अंदर डी ऑर्बिटल क्या होता है, एब्सेंस होता है। मींस डी ऑर्बिटल वहां पर प्रेजेंट नहीं होता। It means क्या है, उसका साइज क्या होगा, स्मॉल, और वो प्रॉपर्टी क्या है, डिफरेंट शो करेगा। तो ये रीजंस थे आपके कुछ एनामोलस बिहेवियर शो करने के। इसके बाद इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ये हम डिस्कस कर चुके हैं। तो इसके साथ ही ये यूनिट का आपकी जो थर्ड यूनिट थी इसका लास्ट पार्ट था, ये कंप्लीट है। ठीक है, आप रिवाइज कीजिएगा इस वीडियो लेक्चर को दोबारा से, ठीक है, और नोट्स के अंदर जो आपको नोट्स दिए जाएंगे उसमें से आप जो है अपनी नोटबुक प्रिपेयर करना। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम जो है नेक्स्ट यूनिट आपकी chemical bonding and molecular structure वो स्टार्ट करेंगे। Thank you.